दोस्तों, आज प्रजातंत्र के लिए लड़ने का दिन है। आज प्रजातंत्र के लिए आवाज उठाने का दिन है। आज प्रजातंत्र बहुमत और जनमत को सत्ताधारियों की बेड़ियों से आजाद कराने का दिन है। ये वो लोग हैं जिन्होंने पहले मध्य प्रदेश और अब राजस्थान में किस प्रकार से चुनी हुई सरकारों को गिराने का षड्यंत्र किया और अब राजस्थान की Congress सरकार को गिराने का, जनमत और बहुमत को धूमिल करने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं। आज सवाल सीधा है, आज सवाल राजस्थान की Congress सरकार का नहीं। क्या इस देश में वोट का शासन रहेगा? क्या इस देश में बहुमत दिल्ली के सत्ताधारियों के हाथ की कठपुतली बन जाएगा? क्या इस देश में जनमत दिल्ली के अहंकारी सत्ताधारियों की बेड़ियों में जकड़ लिया जाएगा? क्या इस देश में विधायकों को खरीद फरोख्त से निष्ठा बदलवाकर सरकारों को गिरा दिया जाएगा? क्या इस देश में जनता के वोट की कोई कीमत नहीं? क्या संवैधानिक पदों पर बैठे लोग अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन करने की बजाय दिल्ली दरबार के आगे सर झुकाए नतमस्तक हो, होते रहेंगे? सवाल यह है, अगर आपको यह विश्वास है कि प्रजातंत्र जिंदा रहना चाहिए, किसी भी दल का शासन हो, तो आइए राजस्थान की Congress सरकार को गिराने के भाजपाई षड्यंत्र के खिलाफ आवाज बुलंद कीजिए, हाथ में हाथ मिलाइए, आवाज में आवाज मिलाइए और उठकर कहिए कि प्रजातंत्र जिंदा रहेगा, देश जिंदा रहेगा, वोट का शासन जिंदा रहेगा, बहुमत और जनमत जिंदा रहेगा और भाजपा के षड्यंत्र को मिलकर देशवासी विफल कर देंगे। यही असली राष्ट्रभक्ति है। जय हिंद।